बॉम्ब फिर से रीएक्टिवेट हो जाता है, mantri ji को देना पड़ता है सारा सबूत आतंकवादी को, लेकिन Rishi अपनी चालाकी से फिर से वो सबूत वापस ले लेता है और यहाँ पे mantri ji ki jaan को भी बचा देने वाला है। अपकमिंग एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि बॉम्ब तो लक्ष्मी डिफ्यूज कर देती, लेकिन यहाँ पे आतंकवादी काफी ज्यादा चालाक होता है, वो फिर से बॉम्ब को रीएक्टिवेट कर देता है। ये देखकर mantri ji और बाकी सब लोग डर जाते हैं क्योंकि बॉम्ब सात मिनट के अंदर अंदर फटने वाली होती है। तभी mantri ji वहां पे उसे सबूत दे देते हैं, वो पेन ड्राइव लेकर अपने पास रख लेता है, लेकिन Rishi सोचता है कि हमें उसे नहीं छोड़ना चाहिए, तो Rishi यहाँ पे आतंकवादी से लड़ना स्टार्ट कर देता है। दोनों के बीच में काफी झगड़ा होती है और लड़ाइयों के बीच में ही वो सबूत नीचे गिर जाता है आतंकवादी के पॉकेट से। Rishi उस सबूत को उठाकर अपने पॉकेट में रख लेता है, लेकिन यहाँ पे आतंकवादी फिर से mantri ji को पकड़ लेता है, mantri ji के गला घोट के mantri ji को मारने की कोशिश करता है। तभी पुलिस वाले को Rishi इशारा करता है कि उसके पैर में गन से मार दे और उसके पैर में मार देने के बाद उसका बैलेंस तो बिगड़ जाता है और mantri ji को वो छोड़ देता है, लेकिन फिर से वो mantri ji को एक बार और पकड़ लेता है क्योंकि गन उसके हाथ में आ जाती है दोबारा से और बोलता है जल्दी से जल्दी मुझे सारा सबूत दो, पहले मैं इस मंत्री को तो मारूंगा ही मारूंगा, लेकिन उससे पहले मैं इस लड़के को मारूंगा। और तभी वो Rishi की तरफ गन चलाता है, तब तक वहां पे आयुष और शालू भी पहुंच जाने वाले हैं। वहीं लक्ष्मी दूसरी तरफ बॉम्ब को डिफ्यूज कर देती है। इधर Rishi की जान भी बच जाती है, उधर लक्ष्मी भी बॉम्ब को डिफ्यूज कर देने वाली है।